पृथ्वी अपनी गंध को, अग्नि उष्णता को, आकाश शब्द को, वायु स्पर्श को, जल आर्द्रता को, चंद्र शीतलता को, सूर्य तेज को, धर्मराज धर्म को छोड़ दे, किंतु भीष्म तीनों लोकों के राज्य या उससे भी महान सुख के लिए अपना व्रत नहीं छोड़ेगा।
ये कथन उस महान भीष्म का है जिन्होंने अपने पिता के सुख के लिए जीवन भर अविवाहित रहने की प्रतिज्ञा की थी। भीष्म हस्तिनापुर के महाराज शांतनु और गंगा के पुत्र थे। कौरवों और पांडवों के पितामह होने के कारण इन्हें पितामह भी कहते हैं। भीष्म के बचपन का नाम देवव्रत था और इन्होंने वेद शास्त्र की शिक्षा गुरु वशिष्ठ से प्राप्त की थी। युद्ध और शस्त्र विद्या की शिक्षा इन्हें परशुराम से मिली। ये शस्त्र में और शास्त्र में अत्यंत निपुण थे। एक बार महाराज शांतनु आखेट की खोज में यमुना नदी के तट पर पहुँच गए और वहाँ पर एक सुंदर कन्या को देखकर उस पर मुग्ध हो गए। महाराज शांतनु ने उस कन्या के पिता से विवाह की इच्छा व्यक्त की, लेकिन उस कन्या के पिता निषाद राज ने कहा,
मैं एक शर्त पर अपनी कन्या का विवाह आपसे कर सकता हूँ कि राजा की मृत्यु के पश्चात मेरी कन्या का पुत्र गद्दी पर बैठेगा, देवव्रत नहीं।
ये सुनकर शांतनु बीमार पड़ गए। तब देवव्रत अर्थात भीष्म ने कहा,
मैं शांतनु पुत्र देवव्रत आज यह प्रतिज्ञा करता हूँ कि आजीवन ब्रह्मचारी रहते हुए हस्तिनापुर राज्य की रक्षा करूँगा।
इसके पश्चात महाराज शांतनु का विवाह सत्यवती से हो गया और उनके दो पुत्र हुए, परंतु दुर्भाग्यवश वो थोड़े ही समय में काल कवलित हो गए। अब सिंहासन पर कौन बैठे, कोई उत्तराधिकारी नहीं था। परंतु भीष्म ने भी राजा बनने से मना कर दिया। उन्होंने कहा,
की प्रतिज्ञा सीख नहीं है जो झटके से टूट जाया करती है। जो बात एक बार कह दी गई उससे लौटाना मनुष्य की दुर्बलता है, चरित्र की हीनता है।
जब महाभारत का युद्ध हुआ तो भीष्म कौरवों की ओर थे और कृष्ण पांडवों की ओर। युद्ध से पूर्व कृष्ण ने कहा, मैं अर्जुन का रथ हाँकूँगा, लड़ूँगा नहीं। भीष्म ने प्रतिज्ञा की, मैं कृष्ण को शस्त्र उठाने को विवश कर दूँगा। आजू जो हरिहि न शस्त्र गहाऊं, तो लाजो गंगा जननी को शांतनु सुत न कहाऊं।
अपनी प्रतिज्ञा को पूरा करने के लिए भीष्म ने घोर संग्राम किया। श्री कृष्ण क्रोधित हो गए और अर्जुन का रथ त्याग कर रथ का पहिया उठाकर भीष्म की ओर दौड़े और भीष्म की प्रतिज्ञा पूर्ण हुई। श्री कृष्ण ने भीष्म के पराक्रम और युद्ध कौशल की प्रशंसा की। भीष्म को युद्ध में कोई भी नहीं हरा सका। तब अंत में भीष्म ने स्वयं अपनी मृत्यु का राज बताया।
मैं शिखंडी को सम्मुख देखकर धनुष रख देता हूँ। अपनी मृत्यु का उपाय बताना भीष्म की उदारता थी। शिखंडी स्त्री रूप में जन्मा था, कोई सच्चा शूर नारी पर प्रहार कैसे कर सकता था।
अर्जुन ने शिखंडी को आगे करके पितामह पर बाणों की वर्षा की और भीष्म रथ से गिर गए। उनका रोम रोम बिंध चुका था। भीष्म ने घायल अवस्था में ही सूर्य के उत्तरायण होने तक अपने प्राण न त्यागने की प्रतिज्ञा की। सूर्य की किरणें एक वर्ष में छह माह भूमध्य रेखा के उत्तर में और छह माह भूमध्य रेखा के दक्षिण में लंबवत पड़ती हैं। सूर्य के भूमध्य रेखा के दोनों ओर स्थित रहने की इस दशा को सूर्य का उत्तरायण और दक्षिणायन कहा जाता है। कहा जाता है कि जो मनुष्य उत्तरायण में प्राण त्यागता है वह स्वर्ग को प्राप्त होता है। इसलिए भीष्म ने छह माह के पश्चात उत्तरायण में ही अपने प्राणों का त्याग किया। भीष्म पितामह प्रबल पराक्रमी होने के साथ साथ महान राजनीतिज्ञ और धर्मज्ञ भी थे।